So Hello Everyone DCW Limited के Quarter 3 के Result आ चुके हैं चलिए देखते हैं कैसे रहे Result और गाइस यह जो Amount है यह लाख में ओके यहां पर बात करूं मैं DCW Limited की Total Income के बारे में आप देखेंगे 58,000 से यह Decrease हो गई है 40,000 हो गई है yearly basis में and quarterly basis में भी आप देखेंगे यह 41,000 से Decrease हो गई है 40,000 हो यह इनकी Total Income आगे Total Expenses खर्चे 51,000 से 42,000 हो गई हैं मतलब Decrease हो गई है yearly basis में quarterly basis में 41,000 से थोड़े से Increase हो गई हैं खर्चे 42,000 हो गई हैं आगे बात करूं में Total Comprehensive Income की आप देखेंगे पिछले साल और पिछला Quarter Company Profit में थी Now 1232 का इनको Loss हुआ है So overall मतलब यहां पर इस टाइम पर रिजल्ट जाद अच्छे नजर नहीं आ रहे हैं क्यूंकि quarterly basis में पिछले quarter में Profit में थी 266,000 के बट Now 1232 के Loss में हैं और yearly basis में भी 4800 के यह Profit में थे बट Now 1232 के Loss में हैं So overall मतलब इस टाइम पर रिजल्ट अच्छे नहीं रहें और running पर share भी आप देखेंगे 1.63 से यह negative 0.42 हो गया है So overall मतलब रिजल्ट इनके अच्छे नहीं रहें So that's why यहां पर एकदम से इस share में गिरावट हो गई है So that's why I am a देखेंगे So that's why I am a ओ for the